नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। तो कल एक्चुअली मैं ऑफिस में बहुत सारे वेबिनार थे, तो इसके चक्कर में मैं ट्रेड नहीं लिया और मैं वीडियो भी नहीं बना पाया। तो सबसे पहले तो उन सभी लोगों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया और जो मेरे वीडियोस को देखते हैं। तो चलिए मैं सबसे पहले आपको मैं दिखा दूँ आज का जो हमारा पोजीशन है। पोजीशन आज है ग्यारह सौ सतासी रुपये पचास पैसे का प्रॉफिट हुआ। आज मैंने एक ट्रेड लिया जो आप यहाँ देख पा रहे हैं, नौ छियालीस पे मैंने लिया था, नौ तिरपन पे ये ट्रेड एग्जीक्यूट हो गया था, स्क्वायर ऑफ हो गया था। और मैं इसका आपको लॉजिक बता देता हूँ। ये है चार्ट, मैं आपको एक बार पेज रिफ्रेश कर देता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं कि प्रॉफिट है अपना ग्यारह सौ सतासी रुपये पचास पैसे का, एक ट्रेड है। सो नौ बज के छियालीस मिनट पे, एक सेकंड मैं आपको बताता हूँ उसका लॉजिक क्या था। यहाँ पर ये देखिए लॉजिक ये था, बहुत सिंपल लॉजिक था। ये एक तरह से इसने ये यहाँ पर ये लॉजिक सेम था। ये इसने एक बहुत अच्छा एक डबल टॉप बनाया, ऐसे घूमा ऐसे घूमा और ये फिर यहाँ से बाउंस कर गया। ये इस ट्रेड का बहुत सिंपल लॉजिक था। ये जैसे ही इसने यहाँ पर रेड कैंडल बनाई और रेड कैंडल के नीचे इसने ग्रीन बनाना शुरू किया और नीचे कोई विक नहीं था, आप देख पा रहे हैं नीचे से ज़बरदस्त इसका पूरी प्योर बुलिश कैंडल थी। और ये जैसे ही इसने इसको क्रॉस किया, मैंने ट्रेड एग्जीक्यूट किया, इस रेड वाल रेड को जैसे ही इसने क्रॉस किया मैंने तुरंत एग्जीक्यूट किया। कर यहाँ के आसपास मेरा ट्रेड एग्जीक्यूट, सॉरी ये इस पोजि इस एरिया के आसपास मेरा ट्रेड मुझे मिला और मैंने यहाँ पर उसको स्क्वायर ऑफ कर दिया था, क्योंकि मुझे पता था कि आज थोड़ी मार्केट साइडवेज होने वाली है। जो डेटा शुरू शुरू में सुबह सुबह निकला था, एक डेढ़ घंटे एक घंटे का जो डेटा था, और क्योंकि वीकेंड भी बहुत लंबा होने वाला है अभी, क्योंकि मंडे को गुरु पूर्णिमा है तो उस दिन भी मार्केट बंद होगा। तो मार्केट में जैसे आप देख पा रहे हैं कि एक बड़ी सुस्ती सी थी, एक छोटा छोटा बीच बीच में स्पाइक आया, पर मोरलेस मार्केट एक बहुत ही रेंज बाउंड थी। देख रहे हैं आप, पूरी रेंज बाउंड मार्केट थी आज। सौ डेढ़ सौ पॉइंट के बीच में ही मार्केट इधर उधर होती रही और उसी के बीच में ये मार्केट बंद हो गई। तो आज का सेटअप बहुत आसान था, बहुत सिंपल था, बहुत ही आराम से पैसा कमाया। आज से मैंने एक्चुअली, पहले मैं फ्यूचर में ट्रेड करता था और मैंने आज से अपना ये ऑप्शन में ट्रेड करना शुरू कर दिया है। एक्चुअली फ्यूचर में क्या हो रहा था कि उसमें एक लॉट में जो ट्रांजैक्शन था वो बहुत बड़ा हो जा रहा था, उस ट्रांजैक्शन बड़े होने की वजह से टैक्सेस बहुत लग रहे थे उसमें, तो इसलिए फिर मैंने अब ये ऑप्शंस में सेल कर, परचेस करना शुरू किया है ऑप्शन को। इसमें क्या होता है कि इसका जो ट्रांजैक्शन वैल्यू बहुत कम होती है तो टैक्सेस कम आते हैं। ब्रोकरेज तो सेम लगता है दोनों में, मगर जो डिफरेंस आता है वो टैक्सेस का आ जाता है। तो दोस्तों धन्यवाद आप लोगों का। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ उसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।